अगला लेक्चर की हम लोग बात करते हैं। देखिए विजयनगर के साथ ही साउथ में एक और इम्पॉर्टेंट डायनेस्टी थी जिसे हम BAHMANI KINGDOM बोलते हैं। एक इम्पॉर्टेंट किंगडम मानी जाती है। बहुत सारी चीज़ें इस एग्जाम में पूछी जाती हैं, बहुत सारे फैक्ट्स इससे आते हैं। तो आइए BAHMANI KINGDOM के बारे में भी थोड़ी बहुत चीज़ें पढ़ लेते हैं। जो मैप में आपके बेटे सामने मार्क हुआ है वो BAHMANI KINGDOM है। तो आइए बिना देर के इस लेक्चर को भी स्टार्ट करते हैं ताकि जल्दी ख़त्म कर लें। और यहीं पे हमारा मिडिवल इंडिया काफ़ी हद तक ख़त्म हो जाएगा। फिर हम अर्ली मॉडर्न इंडिया पे आ जाएंगे जहां लेटर मुगल से स्टार्ट होगा और मराठा पढ़ेंगे। तो आइए BAHMANI KINGDOM की पहले हम एक बार समरी देख लेते हैं, फिर इसे इन डिटेल पढ़ेंगे। पहली चीज़ ये कि इसको जिसने फाउंड किया था बेटा उनका नाम था आ, अबुल मुजफ्फर अब्दुल हसन बहमन शाह, ठीक है, इन्हीं के नाम पर BAHMANI KINGDOM थी। मोहम्मद तुगलक के टाइम पर हुआ था, ध्यान रखिएगा। गुलबर्गा इसकी कैपिटल थी। बहमनी कॉन्टीन्यूसली फॉट का फॉट फॉर तुंगभद्रा ऑफ दोआब रायचूर, है ना, विजयनगर के साथ। फिरोज शाह बहमनी एक बहुत लर्नड और बहुत इम्पोर्टेंट पर्सन थे यहाँ के, और कई सारी रिलीजियस बुक्स इन्होंने पढ़ी थी, ओल्ड एंड न्यू टेस्टामेंट भी पढ़ा था। इन्होंने एस्ट्रोनॉमी को प्रमोट किया और ऑब्जर्वेटरी दौलताबाद में बनवाई बेटा। इन्होंने लार्ज नंबर ऑफ हिंदूज़ को एडमिनिस्ट्रेशन में रखा। इन्होंने देवराय फर्स्ट विजयनगर के रूलर की बेटी से शादी की, उनको हराकर। अहमद शाह ने अपनी कैपिटल जो थी वो ट्रांसफ़र कर दी गुलबर्ग से बीदर। इसके बाद वारंगल <clears throat> जो किंगडम थी रेड्डीज़ की, इसे इन्होंने बेटा कैप्चर किया। इसके बाद देखिए BAHMANI KINGDOM इसलिए इंपॉर्टेंट क्योंकि विजयनगर से भी इनके कॉन्फ्लिक्ट्स थे और साउथ इंडिया में दो ही बड़ी आपकी किंगडम्स बनी, दिल्ली और मुगल्स के टाइम पे। इसके बाद इन्हें वली भी कहा जाता था और ये सूफ़ी सेंट गेसु दराज से जुड़े हुए थे। BAHMANI KINGDOM इनके टाइम पर जेनिथ पे पहुंची। इनके पास जो प्राइम मिनिस्टर थे, इनके वजीर थे, वो मोहम्मद गुवान थे, बहुत इंपॉर्टेंट थे। मोहम्मद थर्ड के टाइम पर मोहम्मद गुवान जो थे बहुत सारी इंपॉर्टेंट कॉन्क्वेस्ट की, जिसमें गोवा विजयनगर से लेना, कई सारे एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स किए, जिससे एक बहुत इंपॉर्टेंट लीडिंग स्टेट बन गया बहमनी। इन्होंने कई सारे मदरसेज बनाए बीदर में। मोहम्मद गवान फिर भी मुश्किल में पड़ गए क्योंकि ये एक आफकी थे और इनकी लड़ाई होती रही आफगी से और डेकनी ग्रुप से, जिसके चक्कर में इन्हें मार दिया गया। जैसे ही गवान गए BAHMANI KINGDOM डिक्लाइन होने लगा। कई सारे गवर्नर्स ने अपनी प्रोविंशियल किंगडम बना ली, जिसमें अहमदनगर, गोलकुंडा, बीदर, बेयार, बेयार, बीजापुर सब बन गया। और एल्टनिकस निकिटिन थे एक रशियन ट्रैवलर जो मोहम्मद शाह थर्ड के टाइम पर इनके किंगडम में आए। आपको मैं पिछले लेक्चर में भी बीच में भी जो फॉरेन ट्रैवलर्स आए थे उनके बारे में बता चुका हूँ, वहाँ से देख लीजिएगा। आइए इन डिटेल थोड़ी बातें इनके बारे में पढ़ लेते हैं। BAHMANI KINGDOM बेटा 1347 से 1526 तक, जी 1526 तक बैटल ऑफ पानीपत फर्स्ट जब स्टार्ट होती है उसी के आसपास तक ये चल रही है, मतलब बाबर के अटैक के आसपास तक। BAHMANI KINGDOM के बारे में बात करें, हसन गंगू बहमानी फाउंडर थे BAHMANI KINGDOM के। ये एक टर्किश ऑफिसर थे देवगिरी के। नाइनटीन फोर्टी सेवन में इन्होंने इंडिपेंडेंट BAHMANI KINGDOM फॉलो की। इनकी किंगडम अरेबियन सी से बे ऑफ बंगाल तक थी और डेक्कन में कृष्णा रिवर से गुलबर्ग तक, ठीक है, इनकी कैपिटल गुलबर्गा थी। इसके बाद डिटेल दे रहा हूँ बाकी BAHMANI KINGDOM के। पहले Mohammad Shah first next ruler थे मोहम्मदी, एबल जनरल और एडमिनिस्ट्रेटर थे। इन्होंने काप्या, नायाका, वारंगल और विजयनगर के रूलर बुक्का को हराया था। इसके बाद बेटा अगले आपके रूलर आएंगे जिसे मोहम्मद शाह सेकंड बोलेंगे बेटा। मोहम्मद शाह सेकंड 1378 में आएंगे, थ्रोन पे आएंगे। ये पीस लवर थे, इन्होंने फ्रेंडली रिलेशन बनाए नेबरों के साथ, इन्होंने कई सारे मॉस्क मदरसे सब बनाए। इसके बाद फिरोज शाह बहमनी आएंगे, ग्रेट जनरल थे, इन्होंने विजयनगर के रूलर देवराय फर्स्ट को हराया। फिर अहमद शाह आएंगे, अहमद शाह को फिरोज शाह बहमनी ने सक्सीड किया, अनकाइंड और हार्टलेस रूलर था। इन्होंने एक वारंगल के किंगडम कैप्चर किया, इन्होंने अपनी कैपिटल गुलबर्ग से बीदर ली और ये फिर 1435 में मर गए। <clears throat> इसके बाद बेटा मोहम्मद शाह थर्ड आएंगे। मोहम्मद शाह थर्ड जो थे जब 9 साल के थे तब बने। मोहम्मद गवान इनके रेजेंट बने। मोहम्मद गवान बहुत इंपॉर्टेंट थे इस टाइम पर। मोहम्मद गवान ने कोकान, उड़ीसा, संगमेश्वर और विजयनगर के रूलर्स को हराया। फिर मोहम्मद गवान के बारे में बात करते हैं, बहुत बड़े एडमिनिस्ट्रेटर थे, पीछे भी पढ़ चुके हैं और इनके बारे में यहाँ पे भी सेम चीज़ है। 48 में मोहम्मद गवान को डेक्कन ग्रुप्स ने मिलकर जेलेसी में मरवा दिया। इसके बाद मोहम्मद शाह थर्ड मर गए। उसके बाद सक्सेसर वीक था और BAHMANI KINGDOM मोहम्मद गवान के मरने के बाद वीक होती चली गई। इसके बाद बेटा 5 मुस्लिम डायनेस्टीज़ हैं, ठीक है, जिसमें एक बीजापुर में, एक अहमदनगर में, बेरार, एक गोलकुंडा और बेदर में। फिर एडमिनिस्ट्रेशन की बात करोगे, सुल्तान ने फेडरल सेटअप फॉलो किया था। तारीफ तरफ होते थे, kingdom was divided into many province called तरफ, और फिर तरफदार गवर्नर हु कंट्रोल the तरफ। ध्यान रखिएगा, ये एग्जाम में अगर पूछा जाए तो आप इसे यहाँ से याद कर सकते हैं। इसके बाद बेटा जो मैंने बोला ना पीछे किंगडम्स बनी थी 5, तो उनके बारे में यहाँ बात कर लेंगे। जब ये बेटा किंगडम डिक्लाइन होती है तो बहमनी ख़त्म, सक्सेसर मोहम्मद शाह के अच्छे नहीं थे। इसके बाद कई सारा कंट्रोल चलता रहता है डेक्कन और अफकी ग्रुप से, जिससे मोहम्मद गवान मर जाते हैं। 5 मेजर प्रिंसिपलिटीज़ आ जाती हैं, निजाम शाही अहमदनगर में, कुतुब शाही गोलकुंडा में, बरिद शाही बीदर में, इमाद शाही बेरार में, आदिल शाही बीजापुर में। BAHMANI KINGDOM कल्चरल ब्रिज की तरह काम करती है नॉर्थ और साउथ में। कई सारा डेवलप हुआ कल्चर जो एक दूसरे से डिस्टिंक्ट था और एक दूसरे के साथ मिलता चला गया।
इसके बाद बेटा जो रूलर्स बैठे कब क्या हुआ उनके बारे में पूरा एक बार फिर से दिया गया है। तो अब्दुल हसन बहमन शाह, हसन गंगू भी बोलते हैं, BAHMANI KINGDOM फॉलो की। उसके बाद तजुद्दीन फिरोज शाह इंपॉर्टेंट थे, उनके बारे में चीज़ें लिखी हैं। फिर अहमद शाह, फिर मोहम्मद गवान। तो इसको एक बार यहीं से आप स्क्रीनशॉट लेके बेटा पढ़ लीजिएगा, ये आपको याद करना है, बहुत ज़रूरी है आपके लिए। मैं फिर भी एक बार इसे क्लीन कर दे रहा हूँ ताकि आप इसका स्क्रीनशॉट आराम से ले पाएँ। तो एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपको ये चीज़ें याद हो जाएं। सॉरी, हाँ, तो एक बार आप जब इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे तो आपको चीज़ें सारी याद हो जाएंगी आराम से, जो आपका काम करेंगे। तो मैं एक सेकंड के लिए आपके सामने स्क्रीन छोड़ रहा हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसका स्क्रीनशॉट लेके बेटा इसे एज it is याद कर लीजिएगा। इसके बाद बेटा राइज ऑफ रीजनल किंगडम है, जब तैमूर का इन्वेजन बेटा इधर होता है तो कई सारा दिल्ली सल्तनत की भी ऐसी की तैसी हो जाती है। तो इसके बाद क्या होता है, बहुत सारी रीजनल किंगडम्स आ जाती हैं वर्ल्ड वाइड। जब बहुत सारी रीजनल किंगडम बेटा आपकी स्प्रेड होने लगती हैं तो चीज़ें बदलती हैं। इसके बाद अलाउद्दीन हसन शाह का रीज़न बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बेटा इन्होंने बंगाली के लिए जहाँ पे मालाधार बासु ने श्री कृष्णा विजय लिखी थी और इन्हें टाइटल मिला था आ, गुनाराज खान, ठीक है, मतलब गुणराज खान। इसी पीरियड में एक बुक और दिखी जिसे असेंबली प्रहलाद चरित्र बोलते हैं, जिसे हेमचंद सरस्वती ने लिखी। तो रीजनल किंगडम्स यहाँ पर राइज होती हैं और ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, तो इन्हें भी आप यहीं से याद कर लीजिएगा। इसके बाद अलाउद्दीन हुसैन आदिल शाह बंगाल में और जनरल अल्विन नोन एज एक्सलेटरिज्म, और ये पेव्ड वेज जो था अकबर के आ, सुलकुल जो था, इसके बारे में इन्हीं से इनको वे मिलता है अकबर को। इसके बाद बेटा आपके बारे में सारी चीज़ें लिखी हैं कि कौन कौन सी रीजनल किंगडम आई और उसका क्या रोल था, उसके बारे में सारी चीज़ें लिखी हुई हैं बेटा। तो अब उसके बारे में आप देख लीजिए। सरकी किंगडम, सरकी किंगडम कब आई, उसने क्या किया, फिर क्या हुआ, फिर गुजरात में मुस्तफ़ा खान, कश्मीर में शीर मलिक, फिर आसाम में एन वर्मा ने चीज़ें लिखी, फिर ये इंपॉर्टेंट रूलर जो वहाँ के थे, फिर मेवाड़, फिर खिलजी डायनेस्टी, मालवा की, उसके बाद बंगाल। तो ये जो है ये भी टेबल आप एज it is पढ़ लीजिएगा। कई सारी चीज़ें जैसे चित्तौड़ है और ये सारा फेमस हुआ इनके टाइम पर, तो ये सारी चीज़ें आपको यहीं से एज it is रटनी है, तो इसे रट लीजिएगा। फिर से आपको मैं मौका देता हूँ इसका स्क्रीनशॉट लेने का, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपको चीज़ें याद हो जाएं। तो बिना देर के इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए तो आपको वो चीज़ें याद हो जाएंगी। हाँ, ये आपके सामने है बेटा, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, स्क्रीनशॉट लेके इसे रट लीजिएगा। इतना ही आपके लिए ज़रूरी है। इससे ज़्यादा मेरे हिसाब से साउथ और रीजनल किंगडम्स नहीं पूछी जाती एग्जाम में, तो हम उसके लिए ज़्यादा मेहनत ना करें तो बेहतर है।
आज ही आपका अगला लेक्चर सूर डायनेस्टी के बारे में भी है, तो आज भी आपको दो लेक्चर मैंने अपलोड करके दे दिए हैं। बाकी हम कल कोशिश करेंगे कि लेटर मुगल्स को स्टार्ट कर दें और मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री स्टार्ट कर दें। अब जो फेज़ आपका स्टार्ट हो रहा है वो आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंस रखता है, तो उसको एक बार ठीक से पढ़ें, समझें, जानें। और अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि अगर आप मदद करेंगे तभी हम लोग आगे बढ़ेंगे, क्योंकि आपके लाइक शेयर करने से अच्छा लगेगा। अगर आपको पेज अच्छा लग रहा हो, चीज़ें समझ में आए तो आप टेलीग्राम और फेसबुक के पेज को फॉलो कर सकते हैं। प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। कोविड नाइन्टीन बहुत ख़तरनाक डिजीज़ अभी चल रही है, इसके बारे में कई सारे फैक्ट्स हम ऑलरेडी दे चुके हैं, प्लीज़ इसको देखें और कोशिश करें जब तक घर पे रहें जब तक इसका कोई वैक्सीन ना तैयार हो जाए। Thanks for watching, God bless you all.